नमस्कार साथियों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम प्लेस पे। मैं हूं Rohit Khera. दोस्तों, फॉरेस्ट सर्विस मेंस के लिए मैं आपके लिए बुक लिस्ट लेके आया हूं। जी हाँ, कौन-कौन सी बुक से आप मेंस की प्रिपरेशन कर सकते हैं वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और पूरी की पूरी सीरीज चल रही है, डेली छः बजे एक वीडियो आपके लिए आ ही रहा है फॉरेस्ट सर्विस के लिए। तो हमारा चैनल केवल फॉरेस्ट सर्विस को डेडिकेटेड है, तो आप फॉरेस्ट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जी हाँ, बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर फॉरेस्ट सर्विस मेंस की बुक लिस्ट की 2021 के लिए मैं बात कर रहा हूँ। यही बुक्स आप 2022 के लिए यूज़ कर सकते हैं, 23 के लिए यूज़ कर सकते हैं। जब तक सिलेबस चेंज नहीं हो रहा तब तक यही बुक्स आप यूज़ कर सकते हैं। कौन कौन सी बुक्स हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए, उसके पहले दोस्तों आप हमारा ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि ऐप पर आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, वीडियो लेक्चर कोर्स मिल जाएगा और सभी कोर्सेज पे अभी डिस्काउंट भी चल रहा है फॉरेस्ट सर्विस के, है ना। प्री प्लस मेंस का बैच भी है, मेंस का बैच भी है, सभी कोर्सेज पे डिस्काउंट है। चार हजार रुपये में आपको कंप्लीट फॉरेस्ट का मिल जाएगा मेंस का, और पाँच हजार रुपये में आपको मिल जाएगा प्री प्लस मेंस का बैच। जी हाँ, कंप्लीट, वो भी दो ईयर की वैलिडिटी के साथ, जिसमें वीडियो लेक्चर के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी है और नोट्स भी आपको मिल जाएंगे इसमें पीडीएफ के फॉर्म में। चलिए बात करते हैं बुक्स की, कौन कौन सी बुक्स हमें देखनी है। उसके पहले अगर आपको कोई भी डाउट रहता है रिगार्डिंग एग्जाम तो आप मुझे सोशल मीडिया पे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल, पीडीएफ, क्विज, काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी टेलीग्राम ग्रुप में। सबसे पहले बात करते हैं मेंस की बुक लिस्ट में हमारे फॉरेस्ट की। जी हाँ, फॉरेस्ट्री नया सब्जेक्ट है। लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आए थे वो ज़्यादा टफ नहीं थे, है ना, डायरेक्ट ही क्वेश्चन थे, हमारी क्लासरूम से पूछे गए थे काफ़ी क्वेश्चंस, और काफ़ी क्वेश्चंस बुक पे बेस्ड भी थे और करंट डाटा पे बेस्ड थे। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए तीन चीज़ रखी है। पहली बुक जो है आपकी, जो आपको लेनी होगी वो है के मणिकंदन की, जो कि आप आईएफएस की अगर आप तैयारी करते हैं फॉरेस्ट्री ऑप्शनल के लिए तो आप ये बुक यूज़ करते हैं। इसके अलावा फिर सिल्वीकल्चर के प्रिंसिपल पे I L S Khanna की बुक आती है, ये भी कुछ टॉपिक के लिए सही रहेगी। इसके बाद आपको इंडिया फॉरेस्ट रिपोर्ट जो आती है, जो दो साल में एक बार आती है, अभी जैसे 2021 की आई है, 2023 वाला जब एंड होगा आपका, 2024 में आपकी क्या आएगी, रिपोर्ट आएगी, है ना। तो 2024 की रिपोर्ट फिर आप अगले बार यूज करेंगे। अभी फिलहाल जो 2021 की रिपोर्ट है वो आपको पूरी रटी होनी चाहिए, पढ़ी होनी चाहिए, क्योंकि पूरी फॉरेस्ट से रिलेटेड है। तो इस पे क्वेश्चन मान के चलिए 40 क्वेश्चंस आपके फॉरेस्ट्री में पूछे जाते हैं, तो कम से कम आठ से दस क्वेश्चन डायरेक्ट आपके फॉरेस्ट रिपोर्ट पे ही देखने को मिल जाएंगे, है ना। तो ये फॉरेस्ट्री की रिपोर्ट हो गई। इसके अलावा ये दो, दो बुक्स हो गई। इसके अलावा एमसीक्यू मैं आपको अपने चैनल पे तो प्रोवाइड कर ही रहा हूँ, पूरी सीरीज चल रही है फॉरेस्ट्री की एमसीक्यू की, वो देख सकते हैं ताकि और भी आपको वहां पर देखने को मिल जाए, ठीक है। इसके बाद आता है दोस्तों साइंस। साइंस में आपका देखिए फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और बायो हो गया, है ना। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो हो गया। तो उसके लिए सबसे पहले अगर आपका बेसिक कमजोर है तो सबसे पहले क्लास सिक्स टू।
टेंथ तक की पहले तो आप पूरी की पूरी साइंस कवर कीजिए एनसीईआरटी, है ना, पूरी की पूरी साइंस कवर कीजिए एनसीईआरटी। उसके बाद फिर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की भी एनसीईआरटी कवर कीजिए, है ना। अब इलेवन ट्वेल्थ में एनसीईआरटी जो कवर करनी, पूरे टॉपिक नहीं करने हैं, है ना, जो आपके टॉपिक एग्जाम रिलेटेड है वही करिएगा। जैसे फिजिक्स की अगर मैं बात करूं, फिजिक्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देखेंगे लाइट वाला चैप्टर है वो इम्पोर्टेंट है, एनर्जी वाला चैप्टर है वो इम्पोर्टेंट है, इसके अलावा आपका इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर है ये इंपॉर्टेंट है, मैग्नेटिज्म वाला चैप्टर है ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें ये चैप्टर आपको कवर करने हैं, है ना। सेम केमिस्ट्री में अगर मैं बात करूं तो केमिस्ट्री में भी आप देखेंगे तो आपका जो केमिकल इक्वेशन वाला चैप्टर है वो हो गया, है ना, आपका मेटल नॉन मेटल वाले चैप्टर हो गए वो हो गए, पॉलीमर वाला चैप्टर हो गया, है ना, ये केमिस्ट्री इन डेली लाइफ वाला चैप्टर हो गया, तो ये कवर कर रहे हैं। तो जरूरी नहीं इलेवेंथ और ट्वेल्थ का आपको पूरा ही चैप्टर कवर करना है, नहीं, जो आपके सिलेबस में है वो कवर करना है। तो पहले तो आप सिक्स टू टेंथ करना ही करना जरूरी है, उसके बाद आपको क्या करना है, इलेवन ट्वेल्थ के जो लिमिटेड टॉपिक आपके सिलेबस में है उसको कवर करना है। इसके बाद फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको लगाने हैं, है ना। ऑब्जेक्टिव की भी मैं सीरीज लेके आने वाला हूं अपने चैनल पे, तो वो देख सकते हैं। ऑब्जेक्टिव आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा सकते हैं अलग अलग एग्जाम्स के, है ना, यूपीएससी लेवल के उठा लीजिए, है ना, अलग अलग स्टेट पीएससी के लेवल के उठा लीजिए, वो एग्जाम में आपको देखने को पूछ सकता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, पूरा का पूरा साइंस कवर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर आता है दोस्तों एनवायरमेंट। एनवायरमेंट में देखिए generally environment plus biodiversity plus आपका पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, इसके अलावा साथ में आपका क्या अर्थक्वेक डिजास्टर मैनेजमेंट वाला टॉपिक है। तो जनरली आप देखेंगे तो इसमें एनवायरनमेंट के लिए मैं शंकर आईएएस बोलूंगा, और बेसिक एनवायरनमेंट आपको कुछ भी नहीं आता तो एनवायरनमेंट के लिए आप क्या कर सकते हैं, एनवायरनमेंट के लिए आप कर सकते हैं एनसीईआरटी, है ना। बेसिक के लिए एनसीईआरटी कर लीजिए, एडवांस लेवल पे जब जाएंगे जो करंट डाटा से रिलेटेड होगा उसके लिए आप शंकर आईएएस के लिए देख सकते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर में थोड़ा अपडेटेड रहिएगा, एनवायरनमेंट में क्वेश्चन आपको करंट अफेयर पे बेस पूछ सकता है। इसमें जो डिजास्टर मैनेजमेंट वाला टॉपिक है तो विजन आईएएस के नोट्स देखना चाहें देख सकते हैं। बाकी आपका एनसीईआरटी में भी कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो आपके कवर हो जाएंगे एनवायरनमेंट के अंतर्गत, केस स्टडीज वाले जो रहते हैं वहां पर आपको वो भी कवर हो जाएगा, है ना। तो कुल मिला के एनसीईआरटी आपको करना बिल्कुल है ही है ही, है ना। तो हंड्रेड परसेंट करेंगे तभी आपके कवर हो जाएंगे। फिर आता है दोस्तों MP GK के लिए, तो MP GK के लिए बहुत सारी बुक्स है, है ना। मैंने यहाँ पर कुछ बुक्स के लिए, इसके अलावा आप जो भी बुक्स है आप उससे भी पढ़ सकते हैं, जैसे मध्य प्रदेश जीके अपने महेश कुमार बर्नवाल की ले सकते हैं, है ना। इसके अलावा महावीर पब्लिकेशन की आप बुक ले सकते हैं। इसमें ऑब्जेक्टिव वाली बुक आई है, देखिए ये बहुत सही बुक है, प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छी बुक है, है ना। ये प्रैक्टिस के लिए बहुत सही बुक है महावीर के लिए, जो आपका थर्ड एडिशन है, इसमें लेटेस्ट पेपर भी इंक्लूड है विथ व्याख्या है, तो काफ़ी अच्छी बुक है, इसको भी आप प्रेफर कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। इसके अलावा मुकेश माहेश्वरी की आप ले सकते हैं बुक, है ना, है ना। इसके अलावा आपके पास दो तीन बुक्स और देखने को मिल जाएंगी जो आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी MP GK की बात हो गई।
आते हैं आईटी टेक्नोलॉजी पे, तो आईटी टेक्नोलॉजी में रवि पी अग्रहरी की बुक ले सकते हैं, है ना। फिर महावीर की आपकी आईटी टेक्नोलॉजी की आती है एंड कंप्यूटर की आती है, तो आईटी टेक्नोलॉजी की ये भी ले सकते हैं, और इसकी महावीर की आईटी टेक्नोलॉजी की कंप्लीट आती है, तो वो भी लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं। तो इसमें एमसीक्यू फॉर्मेट में भी अभी एक बुक आई है महावीर की, वो भी अच्छी है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरे इंक्लूड किए गए हैं, वो भी ले सकते हैं, तो वो कवर हो जाएगा। फिर आता है maths and reasoning. Maths and reasoning के लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, मैथ्स एंड रीजनिंग के लिए आर एस अग्रवाल आप ले सकते हैं। इसके अलावा मेरी क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी, है ना, खाली मैथ्स और रीजनिंग की, तो वो भी ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। सी सेट में भी वो आपके लिए काम आएगी, है ना। इसके बाद आपकी बचती है last current affair. Current affair के लिए प्रतियोगिता दर्पण देख सकते हैं आप नेशनल लेवल के लिए, और घटना चक्र देख सकते हैं MP GK के लिए, और बाकी इस तरह से दोनों में से कोई एक बुक या दोनों लेना चाहें तो दोनों पढ़ सकते हैं। करंट अफेयर उतना ज़्यादा नीड नहीं रहेगा, आपको थोड़ा ही कवर करना है करंट अफेयर, पूरा जरूरी नहीं कि पूरा ही करना है, है ना, बट ये कि हाँ करंट अफेयर पढ़ना पड़ेगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करनी है। इतनी बुक्स अगर आप करते हैं तो मेंस की अच्छी तैयारी हो जाएगी। और सिंपल सी चीज़ है, आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, थ्योरी पढ़ के आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या लगाने, एमसीक्यू लगाने, है ना। थ्योरी पढ़िए, एमसीक्यू लगाइए, थ्योरी पढ़िए, एमसीक्यू लगाइए। जितना ज़्यादा एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपको नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी, है ना। और एनसीईआरटी तो एकदम करना ही करना है, और इसका रिवीजन अच्छे से कीजिएगा, क्योंकि कई क्वेश्चन आप देखेंगे डायरेक्ट ही एनसीईआरटी पे बेस्ड देखने को मिल जाएंगे, है ना। दूसरी चीज, फिजिक्स में और केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल पे बहुत ध्यान दीजिएगा। न्यूमेरिकल थोड़ा यहाँ पर डिटेल्स में आएंगे, तो आपको इलेवन ट्वेल्थ के जो टॉपिक हैं उसमें न्यूमेरिकल आपको खासकर फिजिक्स में आपको अच्छे से करने पड़ेंगे, ताकि आपके कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स से। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।